फ्रेंड्स, ब्रेड से तो सैंडविच बहुत बना है, लेकिन आज कुछ नया बना लेते हैं। देखने में ये कितनी लाजवाब लग रही है और खाने में उतनी ही डिलीशियस होती है फ्रेंड्स, साथ साथ हेल्दी भी होती है। तो मैंने इस रेसिपी को कैसे बनाया आप भी जानना चाहेंगे। यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इस तरह की रेसिपीज़ आपको मिलती रहेंगी। तो यहाँ शुरू करते हैं स्टफिंग बनाना। दो बड़े चम्मच सरसों का तेल, दो मिर्च, हरी मिर्च कटी हुई, दो मध्यम आकार के प्याज बारीक कटे हुए और इसे हम अच्छे से सौटे कर देंगे फ्रेंड्स। यहाँ हम डालेंगे एक शिमला मिर्च कटा हुआ, गाजर जो है उसे मैंने कद्दूकस कर लिया है, उसे भी हम डाल देंगे। और फ्रेंड्स यहाँ आप अपनी क्वांटिटी बढ़ा और घटा सकते हैं जितना आपको बनाना हो। एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, चौथाई चम्मच हम लेंगे काली मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी। और उसके बाद फ्रेंड्स इन सभी चीज़ों को हम सौटे करेंगे। जैसे ये चीज़ों से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, हम डालेंगे एक छोटा चम्मच चाट मसाला। लेकिन यहाँ पे आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब नमक डालिएगा तो चाट मसाला को बैलेंस करते हुए डालिएगा। यहाँ हमने चार से पाँच आलू लिए हैं, बॉयल किए हुए और उन्हें मैश कर दिया है। इन्हें हम बाइंडिंग के लिए डालेंगे और ये क्रश किए हुए कुछ मूंगफली जिसे कि हमने रोस्ट करके डाला है। आप इसे अब यहाँ डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक, जो कि मैंने पहले आपको बताया कि चाट मसाला के साथ आपको बैलेंस करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से रेडी हो गया है और धनिया की पत्तियाँ इन्हें हमने बारीक करके इसमें डाल दिया है। अब हमें इसे ठंडा करना होगा तो हम इसे रख देंगे साइड में। अब अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये हमने लिया है एक कप पानी। पानी को हमने क्या करना है कि बॉयल करना है। उसमें हम स्वाद ढाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ स्वाद आधा छोटा चम्मच हम चीनी डाल देंगे स्वाद बढ़ाने के लिए, और एक बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे। फ्रेंड्स इन सभी चीज़ों को बॉयल होने देंगे। हम लेंगे उसी कप से सूजी, लेकिन सूजी जो है ना फ्रेंड्स वो बारीक वाली होनी चाहिए। हाँ, यदि आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, मिक्सिंग जार में डालिए और उसे बारीक कर लीजिए। पानी जैसे ही बॉयल होने लगे अब हम सूजी को इसमें मिक्स कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम सूजी को धीरे धीरे मिक्स करेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े। पानी की क्वांटिटी बिल्कुल सही है, कम या ज़्यादा बिल्कुल मत कीजिएगा, उतना ही रहने दीजिएगा। अब इसे हमें जैसे कि हम उपमा पकाते हैं ना, तो सूजी को उसी तरह थोड़ी देर, कम से कम पाँच मिनट जो है हमें ऐसे ही सौटे करते हुए मिक्स कर लेना है, क्योंकि हमें इसका एक डो रेडी। देखिए फ्रेंड्स, इसे हम सौटे करते हुए अब हम गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
करना है।
उसके बाद हम इसे ठंडा करेंगे गैस फ्लेम ऑफ करने के बाद, और इसे हम डो जो है वो रेडी करेंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच मैदा। आप यहाँ पे चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम डो अब रेडी करेंगे। ये थोड़ा ठंडा हो चुका है। यदि ये ठंडा नहीं है ना तो थोड़ा सा पानी का छींटा देंगे और अपने पास में ना एक कटोरी में पानी आप रखिएगा। ये मतलब इसका फंडा है कि यदि आपको नहीं बर्दाश्त हो रहा है इसमें गर्म, तो उसमें पानी हाथ डुबोइए डुबोइएगा और उससे डो जो है वो रेडी कर दीजिएगा। तो इस तरह से डो को हमने गूंद के रेडी कर लेना है और पानी बिल्कुल नहीं डालना है। बस यदि गर्म लगे तो हाथ को पानी में डुबोइए और डो को रेडी कीजिए। तो डो रेडी हो चुका है। अब हम इसे, इससे दो लोई निकालेंगे। दो लोई एक बराबर निकालिएगा, जैसा कि मैंने निकाला है। अब फ्रेंड्स इसे बस दो ही नहीं निकालना है, अब जितना है मैं बस आपको एक डेमो दिखा रही हूँ कि दो लोई निकाल लीजिए। अब इसको एक रोटी का जैसा बेल लीजिए, जैसा कि मैं बेल रही हूँ। तो फ्रेंड्स इसे ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला करना है, थोड़ा सा जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि ऐसे ही आपको बनाना है। तो ये रोटी जो है ना ये बन के रेडी हो गई है। अब दूसरी वाली भी हम रेडी कर लेते हैं। यदि आपको ऐसा लग रहा होगा कि कॉर्नर तो फटे-फटे दिख रहे हैं तो ये अच्छा नहीं दिखेगा, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा, देखिएगा वो भी हो जाएगा। आप आटा को जो है ना गूंद के 10 मिनट के लिए चाहे 5 मिनट के लिए रेस्ट करने का छोड़ दीजिएगा, तो ये ऐसे फटे-फटे नहीं दिखेंगे। और अभी मुझे वीडियो शूट करना है तो मैं ज़्यादा वक्त नहीं ले सकती हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, इसे हम कट कर देंगे, क्योंकि मेरे पास एक ऑप्शन था कि इसे कट कर देना है, वो दिखेगा ही नहीं तो वो ऐसे ही साफ दिखेगा। तो यहाँ कट कर दिया और इसका भी हम बना लेंगे। और इसको ये चिपका हुआ दिख रहा है ना आपको, इसे हम अच्छे से दोनों को अलग-अलग कर लेंगे। थोड़ा सा चिपकता है जब हम कट करते हैं तो। और ये रहा हमारा स्टफिंग जो हमने रेडी किया था। इसे अच्छी तरह से हमें इसके ऊपर एक स्क्वायर शेप में फैला देना है, जैसे कि मैं अभी फैला रही हूँ। चारों तरफ कॉर्नर्स में भी फैलाइएगा, तब जाके आपके शेप जो है ना अच्छे बैठेंगे। देख रहे हैं ना फ्रेंड्स, मैंने चारों तरफ फैला दिया। अब दूसरी वाली जो रोटी है जो अभी हमने वो चिपका हुआ था और अलग करके रखा है ना, उसे अब इसके ऊपर हम चिपका देंगे। तो हो सकता है कि वो रोटी जो है निकल भी जाए। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा पानी लीजिएगा और तब इसको इसके ऊपर स्टिक कर दीजिएगा, आराम से स्टिक हो जाएगा। तो यहाँ इसी तरह से इस सैंडविच को आपको सभी सैंडविच को बना के रेडी कर लेना है। रोटियाँ रेडी करनी है और सभी सैंडविच को बना के भी रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये तो सैंडविच हमारी रेडी हो गई। और अब मैं इतनी अभी रेडी की हूँ क्योंकि तवा पे मैं इतना ही डाल के अभी पकाऊंगी। तवा पे हमने ऑयल डाला है, ऑयल जो है गर्म है। अब उस पर इस सैंडविच को हम फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं करना है, नहीं तो हाई करेंगे ना तो वो जल जाएगा। तो इसे हम थोड़ा सा मीडियम करते हुए हम इसे पाँच मिनट के बाद साइड जो है वो चेंज करेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़ी देर पक जाने के बाद अब मैं साइड चेंज करके आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा बना है। फ्रेंड्स धीरे धीरे हम साइड चेंज कर रहे हैं, तो एक का मैंने कर दिया है और दूसरे का मैं चिमटे से कर रही हूँ। चिमटे से ईजिली हो जाएगा। तो ऐसे ही ऐसे जो है तीनों को हम चेंज कर देंगे। और कितना खूबसूरत कलर आया है ना फ्रेंड्स, और साथ साथ में ये बहुत ही हेल्दी है। वीडियो यदि पसंद आई है ना फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कीजिएगा। उसके बाद एक ऑल का ऑप्शन आएगा, आपके पास। ऑल का ऑप्शन प्रेस कर देने से ना आपको सभी नोटिफिकेशन मिलेंगे। मैं बेकिंग से रिलेटेड वीडियो भी मैं डालती हूँ, आइसिंग डालती हूँ, केक आइसिंग डालती हूँ, हर तरह की वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिलेंगी फ्रेंड्स। वेजिटेरियन रेसिपीज़ मिलेंगी आपको। तो इस तरह से इसे हमें जैसा आपको पसंद हो, क्रिस्पी पसंद है तो क्रिस्पी होने तक पका लीजिए, और नहीं तो ये पक चुका है कुछ देर में, क्योंकि सूजी ऑलरेडी जो है पक ही चुका था, तो इसे पकाने में हमें वैसे झंझट नहीं है। आपको क्रिस्पी पसंद है तो क्रिस्पी आप उसको कीजिए थोड़ा सा, मुझे क्रिस्पी पसंद है तो थोड़ा सा मैं क्रिस्प करूँगी और देन मैं इसको इस तरह से कट करके प्रेजेंट करूँगी। तो है ना ये बिल्कुल सैंडविच की तरह। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक नई सी रेसिपी के साथ।